लड़की के साथ घटना हुई, कोलकाता की जो लड़की है, जिसके साथ ये घटना हुई, क्या वो लड़की अब वापिस आ जाएगी फांसी की सजा देने से, जिन दरिंदों को फांसी की सजा दी जाएगी, तो वो लड़की वापिस आ जाएगी, क्या इंसाफ मिलेगा उसक कहते हैं उसको फांसी की सजा दो और इंसाफ मिल जाएगा ठीक है उसको इंसाफ मिल जाएगा कि उसको फांसी की सजाएगा पर वो लड़की वापिस आ जाएगी आएगी वो लड़की वापिस उन माबाप से पूछो जिन्होंने पाल पोस्कितना बड़ा किया क्या वो लड़की वापिस आ जाएगी अपने माबाप के पास अपने भाईयों के पास नहीं आएगी इस देश की बेटी चली गई और वो वापिस अब कभी नहीं आएगी चाहे उनको फांसी दो चाहे कुछ भी करो फांसी देने से और फिर भी ये situation पैदा हो जाती है दुबार मुंबत की उठानी पड़ती है दुबार इनसाफ माँगना पड़ता है जनता को इनसाफ माँगना पड़ता है तो कानून ऐसा क्यों नहीं बनता कि कोई भी दरिंदा कोई भी व्यक्ति ऐसा ना करे कानून को ऐसा बनाना चाहिए कि दुबारा कोई भी इंसान ऐसा करने से पहले दस बार सोचे